नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel पर। और आज आपके लिए न्यू रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन लेकर आया हूं जो कि Municipal Corporation की तरफ से निकल के आ चुका है। 2021 का ये न्यू नोटिफिकेशन है। सो इस वीडियो में हम बात करेंगे कैसे आप अप्लाई करेंगे, कौन-कौन अप्लाई कर सकता है, एलिजिबिलिटी क्या रहेगी। सो वीडियो को अंत तक पूरा ज़रूर देखिएगा, मैं आपको स्टेप बाय स्टेप हर एक चीज़ क्लियर करूँगा विद ऑफिशियल नोटिफिकेशन और अप्लाई करने के लिंक के साथ। सो वीडियो को एंड तक देखिएगा, इसके अंदर आपको हर एक डिटेल मिल जाएगी, जैसे कि आपको अप्लाई करने के लिए लिंक, ऑफिशियल नोटिफिकेशन और क्वालिफिकेशन क्या रहेगी और सैलरी क्या मिलेगी। तो हर एक नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, साथ के साथ बेल आइकन भी दबा लीजिएगा ताकि उसके साथ आपको हर एक नोटिफिकेशन आपके मोबाइल में सबसे पहले मिल जाए जब भी नोटिफिकेशन आउट किया जाए। और हमारी वेबसाइट जो कि W W W dot Glory dot com है, आप उसको भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। इससे आपको हर एक नोटिफिकेशन, चाहे वो गवर्नमेंट अनाउंसमेंट हो, चाहे सेंट्रल गवर्नमेंट का हो, स्टेट का हो या कोई प्राइवेट जॉब नया अपडेट आया हो, तो उसके लिए हमारी वेबसाइट को भी सब्सक्राइब करने के लिए आपको जाना पड़ेगा हमारी वेबसाइट जो कि W W W dot Glory dot com है। तो उसके ऊपर जाने के बाद आपको फर्स्ट नंबर पे राइट साइड पे आपको वहाँ पे सब्सक्राइब करने के लिए अपनी ईमेल आईडी फिल करनी है। ईमेल आईडी फिल कर लेने के बाद आप ओके कर देंगे, सबमिट कर देंगे। आपका जब भी कोई रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन आउट होगा आपकी ईमेल बॉक्स में विद ऑफिशियल नोटिफिकेशन लिंक आपको मिल जाएगा। तो चलिए मैं आपको ले चलता हूं, सबसे पहले डिटेल्स में बताता हूं कैसे आपने अप्लाई करना है। तो सबसे पहले ऑर्गेनाइजेशन नेम Municipal Corporation की तरफ से रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन आउट किया गया है। अप्लाई करने के लिए आपने ऑनलाइन इसके लिए जो है अप्लाई करना है। मैं आपको लिंक प्रोवाइड कर दूंगा जो कि इसके आपको नीचे मिल जाएगा इस, इस वीडियो की लास्ट में डिस्क्रिप्शन में। सो उसके बाद पोस्ट नेम की अगर हम बात करें तो बहुत तरह की पोस्ट आउट हुई है। सबसे पहले पटवारी की पोस्ट आउट हुई है, सेकंड ड्राइवर की पोस्ट आउट हुई है, एसआई की हुई है, क्लर्क की आउट हुई है, जेई की हुई है, जूनियर ड्राफ्टमैन की अब पोस्ट जो है आउट हुई है, फायरमैन की पोस्ट आउट हुई है, स्टेशन फायर ऑफिसर की है, असिस्टेंट इंस्पेक्टर, एसडीई, स्टेनोटाइपिस्ट। और इसके अंदर accountant, law officer, computer programmer, data entry operator and और कई अदर वैकेंसीज हैं जो आप इनके ऑफिशियल नोटिफिकेशन पे जाके देख सकते हैं। तो इसके बाद नेक्स्ट आपको टॉप फाइव गवर्नमेंट जॉब जो है वैकेंसीज मिल जाएंगी जो आप चेक कर सकते हैं। इसको अब आप अप्लाई करने के लिए लिंक मैंने दिए हुए हैं, आप लिंक पे चेक, चेक क्लिक करके चेक कर लीजिएगा। नेक्स्ट हम बात करते हैं इसमें आपकी सैलरी जो है टेन थाउजेंड फाइव हंड्रेड से लेके thirty four thousand five hundred रहेगी जो कि सिलेक्टेड कैंडिडेट्स को दी जाएगी। उसके बाद नेक्स्ट करते हैं मिनिमम एज आपकी एटीन है, मैक्सिमम ट्वेंटी एट है, तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं और आपको age relaxation as per government rule दी जाएगी। नेक्स्ट हम बात करते हैं इसके अंदर आपके सिलेक्शन प्रोसेस की। रिटन टेस्ट होगा सबसे पहले आपका, टाइपिंग टेस्ट होगा और ना फाइनल आपका फाइनल इंटरव्यू डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। अब इसके अंदर जो है जिन पोस्टों के लिए टाइपिंग रिक्वायर्ड है उसी का ही टेस्ट होगा, सबका टाइपिंग टेस्ट जो है वो जो है रिक्वायर्ड नहीं है। नेक्स्ट हम बात करते हैं एप्लीकेशन फ़ी, तो चेक करेंगे नोटिफिकेशन, उसमें आपको डिटेल में मिल जाएगा कितना आपको जो है इसके अंदर एप्लीकेशन फ़ी सबमिट करना है। अगर हम बात करें क्वालिफिकेशन की तो इसके अंदर अलग अलग पोस्ट के लिए अलग अलग क्वालिफिकेशन मांगी गई है। सबसे पहले टेंथ ट्वेल्थ एंड ग्रेजुएशन वाले जो कैंडिडेट हैं वो एलिजिबल है, वो अप्लाई कर सकते हैं। पोस्ट वाइज चेक करने के लिए ऑफिशियल नोटिफिकेशन आप चेक करिएगा ब्रीफ में एक बारी तो आपको पता लग जाएगा। अब बात करते हैं कैसे अप्लाई करना है इसके लिए। आपको ऑनलाइन इसके लिए अप्लाई करना होगा। सबसे पहले आपको लिंक दिया है, वहाँ पर आपने क्लिक करना है, वो आपको इनके ऑफिशियल वेबसाइट पर डाइवर्ट कर देगी। वहाँ पर जाने के बाद आपको सबसे पहला स्टेप रजिस्ट्रेशन करना है। आप रजिस्ट्रेशन करने के बाद यूज़र नेम पासवर्ड फिल कर लेने के बाद लॉगिन कर लेंगे। जैसे ही लॉगिन करेंगे अपनी पर्सनल डिटेल जैसे कि आपका नेम, आपका एड्रेस, आपकी ईमेल आईडी, आपका मोबाइल नंबर, वो सब आप डिटेल मेंशन करने के बाद अपनी क्वालिफिकेशन और अपना एक्सपीरियंस भी मेंशन कर देंगे। सब डिटेल फिल कर लेने के बाद आपको क्या करना है, नीचे जाना है और सबमिट कर देना है लास्ट बटन में। अब इसके अंदर आपके अगर हम बात करें इंपॉर्टेंट डेट्स की, तो अप्लाई करना जो है 8 अप्रैल से स्टार्ट होगा। अभी माइट भी लिंक ओपन ना हो तो आप 8 अप्रैल तक जो है इसको वेट करके अप्लाई कर लीजिएगा। नेक्स्ट हम बात करते हैं लास्ट डेट अप्लाई करने के 3 मई 2021 है, तो तब तक आप आराम से अप्लाई कर सकते हैं। ये जो नोटिफिकेशन है आप Chandigarh Municipal Corporation की तरफ से रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन आउट किया गया है। अप्लाई करने के लिए ये लिंक आपको मैंने दिया है और आप उनका जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है वो डाउनलोड करने के लिए यहाँ पे क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे इनका ऑफिशियल नोटिफिकेशन ओपन हो जाएगा। डाउनलोड करके प्रॉपर आप रीड आउट कर लीजिएगा, हिंदी में है और इनकी वेबसाइट पे इंग्लिश में भी दिया हुआ है, वो अगर वो आप जाना चाहेंगे वो भी आप चेक कर सकते हैं इनकी वेबसाइट पे जाके। सो ये नोटिफिकेशन जो है Municipal Corporation की तरफ से आउट किया गया लेटेस्ट रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन है, जिसके अंदर बहुत सारी रिक्रूटमेंट जो है आउट की गई है। तो आपने कुछ नहीं करना है, जल्दी से जाके आप अप्लाई कर लीजिए। अगर आप टेंथ पे बेसिस पे नहीं है, ट्वेल्थ नहीं तो ग्रेजुएशन बेसिस पे कर लीजिए। आप किसी भी क्वालिफिकेशन से हैं, आप इसके लिए एलिजिबल हैं, आप अप्लाई कर लीजिएगा। और एक बारी मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप ब्रीफ में नोटिफिकेशन को ज़रूर रीड करिएगा ताकि आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएं और आपका कोई डाउट अगर फिर भी रह जाए तो आप हमें कमेंट कीजिए, हम आपको रिप्लाई ज़रूर करेंगे। तो ये थे आज के नोटिफिकेशन। अब मैं आपको मिलूंगा नए नोटिफिकेशन के साथ नई वीडियो के अंदर। तब तक के लिए धन्यवाद।